हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार। बात कर लेते हैं आज की न्यूज़ के बारे में। तो यहाँ पर दो न्यूज़ है, एक आपका है टीईटी 2018 से जो कोर्ट में गया था मामला, तो तीन प्रश्नों पर विशेषज्ञ से राय लेने की बात आ, लेने के निर्देश जो है दिए गए हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे विशेषज्ञों के साथ कोर्ट में हाजिर हुए सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी। अमर उजाला पेपर का आज ही का ये जो है पेपर कट है, तो आप इसको जो है आराम से पढ़ सकते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी न्यूज़ जो है वो आपके स्कॉलरशिप के लिए को लेकर के है, उसमें सुधार की या जो करेक्शन की जो डेट है वो आज से आपकी शुरू हो गई है। ठीक है, आपका तेरह दिसंबर से बाईस दिसंबर तक ये चलेगा। ठीक है, तो आप लोग जिन्होंने बाईस दिसंबर के बाईस अक्टूबर के पहले जिन्होंने फॉर्म भरा था, ठीक है, मतलब बाईस अक्टूबर तक ये था कि कॉलेज द्वारा, आपके कॉलेज द्वारा अग्रसारित करने की तिथि, मतलब उसको आगे भेजने की जो तिथि थी वो बाईस अक्टूबर थी, तो उसके पहले जिन्होंने भरा होगा वो जा करके यहाँ पर अपना करेक्शन जो है कर लें। जो भी चीज़ें हैं, क्या कुछ करेक्शन उसमें हो सकता है वो अभी मैं भी नहीं जानता, क्योंकि जब वो फॉर्म खुलेगा उसके बाद ही मैं बता सकता हूँ आप लोगों को। तो आप आप लोग जो है अगर चलता है जो है आपका scholarship dot U P dot N I C dot in, तो उसको देखिए वहाँ पर जाके कि क्या कुछ चीज़ें आप करेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो है उसमें सुधार करिए, फॉर्म को फिर से उसका प्रिंट आउट लेकर के अपने कॉलेज में जमा करिए। उसके साथ में अगर कोई आपका सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। बाकी जो अक्टूबर के बाद जिन्होंने भरा है आपका अभी नवंबर में जो आया था, तेईस से छब्बीस नवंबर था लास्ट डेट, तो उनकी अभी जनवरी में आने की संभावना है पूरी तरीके से। लेकिन आप लोग कोशिश करिएगा अभी से, ठीक है, अगर इसी तेरह वाले में हो जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, मतलब आज से वाले में अगर हो जा रहा है तो आप लोग भी ट्राई कर लीजिएगा, होता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होगा तो जनवरी में आएगा तभी देख लेंगे। ठीक है, बाकी आपका टी ई टी दो हज़ार अठारह यहाँ पर आप देख सकते हैं कि परीक्षा से पहले ट्रिपल सी चलिए तो अलग बात हुई। यहाँ पर है तीन प्रश्नों पर विशेषज्ञों से राय लेने का निर्देश दिया गया है। इसमें सी सीरीज के प्रश्न संख्या छाछठ पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय के प्रोफेसर राम सेवक दुबे या राम किशोर शास्त्री की विशेष, की विशेषज्ञ राय लेने का जो है निर्देश दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी भी पेच फंसा हुआ है पूरी तरीके से, जो आपका यूपीटेट का जो एक तरीके से रिजल्ट जो फाइनल संशोधित आंसर की दी गई थी, ठीक है, उसको लेकर के। तो देखते हैं इसमें क्या कुछ निर्णय निकल करके आता है। बाकी आपका उच्च प्राथमिक का भी रिजल्ट आ गया, आप लोगों ने चेक कर लिया होगा। Exam regulatory authority dot U P dot जो भी एग्जाम रेगुलेटरी अथॉरिटी आप गूगल पे डालेंगे तो आपको मिल जाएगा। ठीक है, जो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी आपकी लाइव क्लासेस होती रहती हैं। आज साइंस के बारे में आज हम बात करेंगे। अनअकैडमी पर आपका गणित मैं फिर से पढ़ा रहा हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डेली दे देता हूँ हर एक वीडियो के नीचे। यहाँ पर भी होगा, आप अलग से भी मुझे मेरे नाम महेश मिश्रा से सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर मुझे फॉलो करें। जैसे आप यहाँ पर यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब करते हैं, वहाँ पर मुझे फॉलो करेंगे तो नोटिफिकेशन आपको उसका भी मिलता रहेगा। ठीक है, वहाँ पर मैं सारे सब्जेक्ट्स को कंप्लीट करवाने की कोशिश करूँगा। बाकी विज्ञान का वन लाइनर होप्स हो कि आज मैं आपके यहाँ पर जो है अपलोड कर दूंगा। तो बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। कोई भी सवाल है स्कॉलरशिप का आप लोग फॉर्म देख लीजिएगा, करेक्शन आज से शुरू हो गई है। ठीक है, उसके बाद अगर मुझे कुछ पता लगता है तो मैं उसमें ज़रूर बताऊँगा कि क्या कुछ आप उसमें जो है एक तरीके से सुधार कर सकते हैं। तो बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। Thanks for watching this video.